ओके गाइस सब्सक्राइब करने से कामने चलेगा, साइट में जो बैल आइकन है उसी भी दबाएं ताकि नेस्ट वीडियो हमारी आपको नोटिक्रिकेशन के दूर आपकी मोबाइल भी मिल जाए अगर आप पावर डिरेक्टर उसे डाउनलोड किया है तो जब आप उसमें वीडियो को एडिट करते हैं तो साइड में एक वोटर मार्क आ जाता है जो कि काफी बद्धा लगता है आपकी वीडियो एडिटिंग करने के बाद जब वो प्ले होता है तो वो काफी बेकार सा गएगी तो यह वीडियो उसी के ऊपर है तो गैस इस वीडियो को पूरा देखें और गैस लाइक करना और सस्क्राइब करना ना भुलें अगर आपका वीडियो अच्छी लगती है तो आप लाइक बेटन पर जरूर क्लिक करें तो थैंक यू गैस और देखिये चलिए सुरू करते हैं Welcome back guys यहाँ पे मैंने जो पावर डिरेक्टर जो डाउनलोड कर रहा है वो गूगल प्ले स्टोर से ही मैंने डाउनलोड किया है और जैसे कि मैं इसमें कभी भी वीडियो एडिटिंग करने की सोचता हूँ तो मुझे सबसे भद्दा जो चीज लगती है करना चाता हूँ तो यह इतना ज़्यादा पैसा ले रहा है कि कोई भी इसको डाउनलोड नहीं करेगा मतलब कोई भी इसको फ्री नहीं करवाएगा तो आपको करना क्या आपको गूगल प्ले स्टोर में ही जाना है और यहाँ से पावर डिरेक्टर बंडल के नाम से एक एप है वो आपको डाउनलोड करना है सेम यही फीचर है उसमें और यह एक एडवांस वर्जिन है इसको आपको फ्री में डाउनलोड करने के लिए एक कोड अक्टिवेशन के लिए कोड डालना पड़ेगा तो वो code मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि वो code किया है तो जैसे कि यह अब app जो है हमारा यह अब download हो चुका है तो जैसी इस app को मैं open करता हूँ तो देखिए यह हमारा डाउनलोड हो गया इस app को जब मैं open करता हूँ तो यहाँ पे activate or note now लिखा आता है तो मेरे को activate पे click करना है ताकि इसके जो version है वो सारे apps जो function है वो सारे free मिल सके तो आप करना का है यहाँ पे PM जो code आपको डालना है Y, Z, H, B, W और E यह code जो है आपको डालना है और इसको activate करना है अब जो मैं यहाँ पे कोई भी video edit करता हूँ जैसे कि मैंने ले लिया अब मैं इसको open करके कोई video लेता हूँ और कोई भी ले लेता हूँ जैसे कि मैंने यह वाली video जो है वो select कर लेता हूँ WhatsApp वीडियो में से तो यहाँ पे मैं कोई भी video select कर लूँगा तो जैसे कि अब मैं यह video select कर रहा हूँ और जब यह play होगी तो इसके side में आप देखेंगे कोई watermark नहीं है तो इसमें same way function है जो आपने पहले option में देखेते हैं तो यहाँ पर देखिए arrow का निशान आपको दिख रहा है तो वहाँ पर कोई भी watermark नहीं है तो आप इस app से अपनी video को edit कर सकते हैं इसमें same way feature मिलेंगे तो thank you guys bye and please subscribe करना ना भोले ऐसी technical की video देखने के लिए